फ्रेंड, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप सभी को पता है कि Gram Sachiv का एग्ज़ाम हुआ है नौ जनवरी को और दस जनवरी को, दोनों डेटों में, दोनों शिफ्टों में एग्ज़ाम हुआ है। फ्रेंड, इस वीडियो में हम आपको cut off बताएंगे कि Gram Sachiv की cut off कितनी जा सकती है। यह cut off हम expected cut off बताएंगे, ना कि ऑफिशियल। चलो अब शुरुआत करते हैं। यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो Like करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। यदि आप हमारे चैनल पर न्यू विजिटर हैं तो हमारे चैनल को Subscribe जरूर करें, क्योंकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। आप देख रहे हैं Manjeet Academy चैनल, मैं हूं आपका दोस्त मंजीत यादव। चलो फ्रेंड, अब शुरुआत करते हैं। टोटल छः सौ सत्तानवे पोस्ट हैं Gram Sachiv की, ठीक है। फार्म की बात की जाए तो छः लाख बहत्तर हज़ार फार्म भरे गए हैं, ठीक है। जनरल की दो सौ सतासी पोस्ट है, एससी की एक सौ बासठ पोस्ट है, बीसीए की एक सौ सात पोस्ट है, बीसीबी की चौहत्तर पोस्ट है और ईडब्ल्यूएस की सड़सठ पोस्ट है। तो फ्रेंड, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे cut off कितनी जा सकती है Gram Sachiv की। cut off की बात की जाए तो यह cut off हम नब्बे में से बता रहे हैं, ठीक है। जनरल की बात की जाए तो जनरल की cut off जा सकती है पैंसठ से सड़सठ के बीच में, ठीक है। बीसीए की बात की जाए तो बीसीए की cut off जा सकती है अट्ठावन से साठ के बीच में, और बीसीबी की बात की जाए तो बीसीबी की cut off जा सकती है चौंसठ से छियासठ के बीच में, ठीक है। एससी की cut off की बात की जाए तो एससी की cut off जा सकती है पचपन से अट्ठावन के बीच में। तो फ्रेंड, ये जो cut off हम बता रहे हैं expected cut off है, ना कि ऑफिशियल cut off है। तो और यही cut off आपकी जाने की संभावना है नब्बे में से, ठीक है फ्रेंड। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो Like करें। भगवान करे आप सभी का दिन शुभ रहे।